Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to logicpathshala. आज के इस video में हम कवर करेंगे 15 November 2022 के important current affairs के क्वेश्चंस। इस video का pdf आप लोगों को मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप से, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलिए फ्रेंड्स, इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं मोटिवेशन कोट से। तो आज का हमारा बहुत ही अच्छा मोटिवेशन कोटेशन है, you need to keep going. देखिए, आपको चलते रहने की ज़रूरत है। चलते रहने का मतलब ये है कि आपको लाइफ में आगे बढ़ते रहने की ज़रूरत है, चाहे आप स्मॉल स्टेप से ही आगे क्यों ना बढ़ रही हों, लेकिन आपको क्विट नहीं करना, आपको पीछे नहीं मुड़ना है, आपको आगे बढ़ना। It means आपको रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखना है और आगे बढ़ते रहना है, तभी आप एक दिन अपनी जो भी आपने, अ, अपनी ड्रीम्स देखे हैं या सक्सेस का जो रास्ता है वो आपका कंप्लीट हो पाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट डे से। फर्स्ट इंपॉर्टेंट डे है वर्ल्ड डायबिटीज़ डे, जो कि आपका आता है फोर्टीन्थ ऑफ November को। 14 November को वर्ल्ड डायबिटीज़ डे मनाया जाता है। तो देखिए, इस डिसीज़ के बारे में लोगों को अवेयर करना, इन इसके बारे में एजुकेट करना कि कैसे हम इसे मैनेज कर सकते हैं, यही इसका मेन उद्देश्य है। बात करें इसकी थीम की, very important, access to diabetes care, ये इसकी थीम रही। सबसे पहली बार इसे 1991 में अडॉप्ट किया गया था इंटरनेशनल डायबिटीज़ फाउंडेशन और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो शुरू हो गया था ये 1991 से और ये हर साल कब मनाया जा रहा है, फोर्टीन्थ ऑफ November को। Next important day children's day, और भाई ये बहुत ही फेमस डे है, सभी इसके बारे में ज़रूर जानते होंगे। फोर्टीन्थ ऑफ November को बाल दिवस जो है मनाया जाता है। चाचा नेहरू जी की, अ, इन, इनको प्यार से चाचा जी लोग बुलाते थे, जो कि हमारे इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर भी थे, और इन्हीं को ऑनर करने के लिए, सम्मान देने के लिए ही चिल्ड्रन डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है हर साल फोर्टीन्थ ऑफ November को। ये हमारे देश के प्रधानमंत्री पद पे रहे 1947 से लेके 1964। इस दिवस को बाल दिवस के नाम से भी जानते हैं। अब यहाँ एक कन्फ्यूज़न हो सकता है क्योंकि देखिए नेशनल चिल्ड्रंस डे तो आपका आता है फोर्टीन्थ ऑफ November को, लेकिन अगर वर्ल्ड चिल्ड्रंस डे पूछेंगे तो ये आपका आता है ट्वेंटीथ November को। तो दोनों पॉइंट्स में बिल्कुल भी आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है 15 November झारखंड फाउंडेशन डे। तो झारखंड की स्थापना हुई थी देखिए 15 November को, और झारखंड की स्थापना कब हुई थी, 15 November 2000 को हुई थी। बिहार से ये जो है वो अलग हुआ था, from the southern half of Bihar. ये 15 लार्जेस्ट स्टेट है अगर हम बात करें इन टर्म्स ऑफ लैंड, यानी एरिया के एरिया वाइज, और अगर पॉपुलेशन वाइज बात करते हैं तो ये फोर्टीन्थ लार्जेस्ट स्टेट है।
झारखंड के जो फाउंडेशन डे है ऑल्सो कोइंसाइड करता है, मेल खाता है birth anniversary of popular tribal leader Birsa Munda. तो बिरसा मुंडा जी की बर्थ एनिवर्सरी भी 15 November को ही होती है, तो उसी को से भी ये मेल खाता है झारखंड का फाउंडेशन डे। झारखंड का स्टेट बर्ड है कोल, स्टेट एनिमल है एलिफेंट, स्टेट ट्री है सॉल और स्टेट फ्लावर है पलाश। पॉपुलर यहाँ पे एक फोक डांस है छाऊ नाच, ध्यान रखेंगे बहुत एग्जाम में पूछते हैं छाऊ नाच किस स्टेट का फोक डांस है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? झारखंड का। कैपिटल है यहाँ की रांची, चीफ मिनिस्टर है हेमंत सोरेन और यहाँ पे प्रेजेंट टाइम में गवर्नर है Ramesh Bais. Now time question number first, question number first शुरू करते हैं। क्वेश्चन है Nataša Pirc Musar has been elected as the first female president of which country. तो देखिए किस देश की ये पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं, इंपॉर्टेंट इसके मार्क करिएगा। तो कंट्री कौन सी है? Answer is Slovenia. Question ये भी बन सकता है कि स्लोवेनिया की फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट कौन इलेक्ट हुई है, आंसर हो जाएगा नताशा पिर्क मुसर। तो दोनों तरीके से हमें ध्यान रखना है। और इन्होंने इन्होंने ऑलमोस्ट 54% जो वोट है वो हासिल करे। इनके ऑपोजिशन में कौन थे? अंस लोगर, इन्हें 46% वोट मिले थे। नताशा पिर्क मुसर एक जर्नलिस्ट और एक लॉयर हैं। इसी के साथ कुछ और अगर हम न्यूज़ की बात कर लेते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अभी रिसेंटली अपॉइंट हुए हैं। ब्राज़ील में न्यू प्रेसिडेंट बने हैं Luiz Inacio Lula da Silva. Sweden में भी प्राइम मिनिस्टर बने हैं उल्फ क्रिस्टरसन। यूके के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं ऋषि सुनक, इंपॉर्टेंट मार्क करें। इराक में नए प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं, उनका नाम है अब्दुल लतीफ़ राशिद। इटली में जो प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुई हैं ये पहली वुमेन प्राइम मिनिस्टर बनी है इटली की, जॉर्जिया मेलोनी। अंगोला के प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं जेओ लॉरेंसो, ये इनका दूसरा कार्यकाल है। कीनिया के नए प्रेसिडेंट अब बने हैं William Ruto. Papua New Guinea की प्राइम मिनिस्टर बने हैं जेम्स मरापे। तो ये सभी अपॉइंटमेंट देखिए रिसेंटली ही है, तो जितने भी 2022 में आपके अपॉइंटमेंट होंगे वो सभी इंपॉर्टेंट होंगे आपके एग्ज़ाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ती हैं। अगला क्वेश्चन है the association of South East Asian nation, यानी जो एशियान है उसने एग्री किया है in principle to admit which country as the group's eleventh member. तो फ्रेंड्स एशियान में कितने मेंबर्स हैं? टेन मेंबर हैं अभी। तो ग्यारहवें सदस्य के रूप में जो स्वीकार करने के लिए जो सैद्धांतिक रूप से सहमत हुआ है कि किस कंट्री को शामिल किया जाएगा एज ए इलेवेंथ मेंबर के तौर पे, तो कौन सी कंट्री हो जाएगी? आंसर is east Timor. इसके जो है इसके लिए एडमिट हो गए हैं कि ये ग्यारहवें मेंबर के तौर पर एशियान में शामिल होगी। ईस्ट तिमोर ये यंगेस्ट कंट्री है साउथ ईस्ट एशिया की, जिसने इंडिपेंडेंट हासिल करी थी इंडोनेशिया से 2002 में। 24 ईयर तक यहाँ पे जो है इनका आप कह लीजिए इंडोनेशिया का 24 ईयर तक कब्जा रहा था। उसके बाद 2002 में इन्हें इंडोनेशिया से स्वतंत्रता मिली है। ईस्ट तिमोर की कैपिटल है दिल्ली, करेंसी है यूएस डॉलर। कौन से कॉन्टिनेंट में आता है ये? एशिया कॉन्टिनेंट में। एशियान एक पॉलिटिकल और इकोनॉमिक यूनियन है, इसमें टेन मेंबर्स हैं। टेन मेंबर्स की बात करें, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam. ASEAN का हेडक्वार्टर है जकार्ता में और इसके सेक्रेटरी जनरल हैं लिम जोक होई। और इलेवेंथ मेंबर के तौर पर इसमें कौन सी कंट्री ऐड होने जाएगी? ईस्ट तिमोर। ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next question is who has inaugurated the forty first edition of India International Trade Fair begins at Pragati Maidan in New Delhi. New Delhi के प्रगति मैदान में जो फोर्टी फर्स्ट एडिशन है इंटरनेशनल ट्रेड फेयर का, इसे किसने इनॉग्रेट किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा पीयूष गोयल जी ने इसे इनॉग्रेट किया है। अच्छा, अभी यूनियन मिनिस्टर पीयूष गोयल ने कुछ टाइम पहले ही मैंगो फेस्टिवल को भी इनॉग्रेट किया था। कहाँ पे? बेल्जियम में। साथ ही में पीयूष गोयल ने सह अध्यक्षता करी थी इंडिया यूएस सीईओ फोरम की। तो ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ ध्यान रखेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, यहाँ से अगर हम बात करें जितेंद्र सिंह की, तो डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इंडिया का पहला national repository for life science data इसे लॉन्च किया। जितेंद्र सिंह के द्वारा ही लेवेंडर जो फेस्टिवल है भदरवाह में इसे इनॉग्रेट किया गया। इसके अलावा friends, union minister Jitendra Singh ने इनॉग्रेट किया इंडिया का पहला इंडस्ट्रियल बायोटेक पार्क, और इस बायोटेक पार्क को कहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है? जम्मू कश्मीर में। तो ये फ्रेंड्स, मैं साथ साथ में आपको कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ कराने की, तो इसको अच्छे से ध्यान रखेंगे। यहाँ से क्वेश्चन से एक और चीज़ ध्यान रखेंगे कि ये इंटरनेशनल ट्रेड फेयर का कौन सा एडिशन है? फोर्टी फर्स्ट एडिशन है। इस साल जो ट्रेड फेयर की थीम रखी गई वो है vocal for local, local to global. इसमें पार्टिसिपेट किया ट्वेंटी नाइन स्टेट्स और यूटीज़ ने। जो पार्टनर स्टेट्स रही वो हैं बिहार, झारखंड और महाराष्ट्र, और जो फोकस स्टेट रही हैं इसमें वो है उत्तर प्रदेश और केरला।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Cochin Shipyard Limited will build the country's first indigenous hydrogen fuel cell catamaran vessel for which spiritual city. तो सी एस एल ने किस आध्यात्मिक शहर के लिए देश के पहले स्वदेशी हाइड्रोजन ईंधन सेल कैटमरन पोत का निर्माण करेगा? तो किस शहर के लिए करेगा? तो आंसर हो जाएगा देखिए वाराणसी। ये पूछ सकते हैं कि किसके द्वारा बिल्ड किया जाएगा, सी एस एल यानी कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड जो है इसका निर्माण करेगा। ये जो hydrogen fuel cell catamaran vessel है इसमें सीटिंग कैपेसिटी है 100 पैसेंजर्स की। यहाँ से अगर मैं आपको सी एस एल की बात करूँ तो 1982 में स्थापना हुई थी इसकी और कोची केरला में जो है इसका हेडक्वार्टर है। एमडी चेयरमैन का नाम है मधु एस नैयर। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है who has declared the winner for India of the 2022 Doodle for Google competition for his inspiring doodle titled India on the Center Stage. तो उनका जो डूडल का जो शीर्षक रहा देखिए वो है India on the centre stage. और डूडल आपने देखा होगा गूगल पे आप बहुत सारे डिज़ाइंस देखते हैं अलग-अलग तरीके के, वो डूडल कहलाए जाते हैं। तो एक, अ, जो है कंपटीशन हुआ था गूगल के द्वारा, तो उसके जो विनर घोषित किए गए हैं उनका नाम क्या रहा है, श्लोक मुखर्जी। गूगल ने अनाउंस किया है winner of the 2022 doodle for Google competition का, किसे, श्लोक मुखर्जी को। श्लोक का जो डूडल है वो 14 November को Google dot C O dot in पर दिखाया गया। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिए यहाँ पे आपको एक, मैं एक चीज़ भूल गई हूँ, यहाँ पे आपको नाम दिख रहे हैं, मैं आपको इनके बारे में बता देती हूँ। वेंकी रामाकृष्णन, तो वेंकी रामाकृष्णन को अभी prestigious order of merit by Britain King Charles third, ये इन्हें अवार्ड जो है वो अभी मिला था। लिखित वाईपी की बात करें, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था skill of prototype modelling at the world skill competition में। बात करें विजय अमृतराज की, तो 2021 के रेसिपिएंट हैं ये गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड के। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the seventh edition of Amur falcon festival has been celebrated in which of the following state. देखिए जो अमूर फाल्कन फेस्टिवल है इसका सातवां संस्करण किस राज्य में मनाया गया है?
तो स्टेट कौन सी है? आंसर हो जाएगा मणिपुर में जो है इसे सेलिब्रेट किया गया है। ये फेस्टिवल 2015 से ऑर्गेनाइज हुआ था और इसमें जो वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट फ्लाइंग माइग्रेटरी बर्ड है अमूर फैल्कन, जो अमूर बाज है, उसके संरक्षण के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए 2015 से ये जो फेस्टिवल है वो मनाया जा रहा है। अमूर फाल्कन जो है ये वर्ल्ड की लॉन्गेस्ट ट्रैवलिंग स्मॉल रैप्टर्स जो है फॉल्कन फैमिली, उसी का मतलब फॉल्कन फैमिली का दुनिया का सबसे लंबे यात्रा करने वाला ये छोटा शिकारी पक्षी है अमूर फैल्कन। तो कैसे हम इसे प्रोटेक्ट करें, तो लोगों को इसके बारे में अवेयर किया जाता है और इसी उद्देश्य के साथ ये फेस्टिवल मणिपुर में मनाया जाता है। फ्रेंड्स, बात करते हैं मणिपुर की। कैपिटल है इम्फाल, गवर्नर है यहाँ पे चीफ मिनिस्टर है एन वीरेंद्र सिंह और गवर्नर है ला गणेशन। मणिपुर की आप लोकेशन देख सकते हैं, यहाँ पे लोकेटेड है। म्यांमार के साथ में बॉर्डर शेयर होता है इसका। कुछ अदर फेस्टिवल्स ऑफ मणिपुर की बात करें तो very important festival Kachai lemon, इसको तो ज़रूर मार्क करें, और एक शिरुई लिलई, ये दो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा लाई हराउबा फेस्टिवल और मणिपुर शंघाई फेस्टिवल ये भी यहाँ पे मनाई जाती हैं। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who has won the women's 10 meter air rifle gold medal at the Asian Air Gun Championship in, जो कि चैंपियनशिप हुई देगू साउथ कोरिया में। तो महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल में गोल्ड मेडल किसने जीता है? तो राइट आंसर हो जाएगा मेहुली घोष ने जो है फ्रेंड्स इसमें गोल्ड मेडल जीता है। किस कैटेगरी में ये भी ध्यान रखें, वुमेंस की 10 मीटर एयर राइफल कैटेगरी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने साउथ कोरिया की यून यांग चो को डिफीट किया और गोल्ड मेडल जीता। इसी में ध्यान रखेंगे, अगर हम यूथ मेंस इवेंट की बात करें तो पार्थ माने ने हा सेमिन को हराकर जीता है कौन सा मेडल? गोल्ड मेडल। तो ये भी आप लोग इसी के साथ ध्यान रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country will host the under 19 men's T twenty world cup 2024? 2024 में जो अंडर 19 मेंस का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा, इसे होस्ट कौन सा देश करेगा? तो फ्रेंड्स आंसर is Sri Lanka जो है इसे होस्ट करेगा। तो फ्रेंड्स अपकमिंग टूर्नामेंट जो भी है वो हमें सभी ध्यान रखने हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट होते हैं ये पॉइंट्स एग्जाम के लिए। इसके बाद 2026 वाला जो एडिशन होगा दो साल बाद, उसे जिम्बाब्वे और नामीबिया होस्ट करेगा। आईसीसी की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो इसकी शुरुआत जब हुई थी 1909 में, तब इसका नाम क्या था? इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस था।
और इसका नाम फिर चेंज हुआ, इंटरनेशनल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस किया गया 1965 में। Then जो भी करंट नेम चल रहा है इंटरनेट इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ये नेम इसका पड़ा था 1987 में। तो आप देख सकते हैं कि दो बार नेम चेंज हुए। जब स्टार्ट हुआ था तब इसे कहते थे इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस। तो इसकी स्थापना हुई 15 जून 1909 में। हेडक्वार्टर इसका है दुबई यूएई में। चेयरमैन है इसके ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड से हैं और डेप्यूटी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा जो कि सिंगापुर से हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, UK's West Midland region will host the Kabaddi World Cup in which year? तो यूके वेस्ट मिडलैंड क्षेत्र जो है ये किस वर्ष कबड्डी विश्व कप की मेज़बानी करेगा? तो ये मेज़बानी किस वर्ष करेगा? जो 2025 में कबड्डी वर्ल्ड कप होगा इसकी मेज़बानी की जाएगी वेस्ट मिडलैंड के द्वारा। पहली बार होगा कि जो कबड्डी वर्ल्ड कप है ये एशिया के बाहर होने वाला है। सबसे पहला जो कबड्डी वर्ल्ड कप हुआ था, बात करें तो ये हुआ कहाँ पे था? मलेका मलेशिया में जुलाई 2019 में। और मेंस और वुमेंस का टाइटल किस टीम ने जीता था? दोनों ही जीते थे इंडिया की टीम ने। और अब की बार कहाँ पे होगा, यानी जो नेक्स्ट होगा 2025 वाला, वो होगा वेस्ट मिडलैंड में। तो ये थे फ्रेंड्स आज के हमारे कंप्लीट क्वेश्चंस। अब टाइम आता है रिवीजन करने का, तो फ्रेंड्स आप लोग भी साथ में रिवीजन ज़रूर करें। पहला क्वेश्चन है which team won T twenty world cup. तो इस बार देखिए जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ ये किसने जीता है? आप सभी लोग जरूर जानते होंगे इंग्लैंड ने जीता है। और किसे डिफीट किया? इंग्लैंड ने डिफीट किया फाइनल में पाकिस्तान को। Who launch the mascot Toofan and Toofani for Fit India Movement's Fit India School Week initiative for the year 2022? तो इस मैस्कॉट को लॉन्च किसने किया है? राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हमारा पीवी सिंधु ने इस मैस्कॉट को लॉन्च किया है। Noted writer dash has been awarded the thirty first Bihari Puraskar for her 2018 novel हम यहाँ थे। तो देखिए थर्टी फर्स्ट बिहारी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है मधु कंकारिया को। एक और नाम आपको यहाँ पे ध्यान रखना है माधव हदा, क्योंकि माधव हदा को थर्टी सेकेंड जो बिहारी पुरस्कार है उससे सम्मानित किया गया है। Who has been awarded the prestigious Order of the Merit by Britain King Charles III in recognition of his distinguished service to science? तो ये भी हमने रिवाइज भी किया था। किसे सम्मानित किया गया? वेंकी रामाकृष्णन को। Who has been re-elected as a chairman of ICC? Right answer is Greg Barclay, जो कि न्यूजीलैंड कंट्री से हैं और ये आईसीसी के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुने गए हैं।
Padma Shri awardee Shri R L Kashyap passed away recently. वे कौन थे? तो वे एक फेमस मैथमेटिशियन थे और इनको पद्मश्री भी मिला था। ये ईयर भी आप लोगों से पूछ सकते हैं कब, 2021 में। Dash who played a pioneering role in the development of women's cricket in India in 1970s passed away. तो महिला क्रिकेट के विकास में इनकी अग्रणी भूमिका रही। इनका भी हाल ही में निधन हुआ। इनका नाम क्या है? Mahendra Kumar Sharma. Global rating agency Moody's Investor Service has slashed India's GDP from for 2022 to how much percent from 7.7%. तो अभी मूडीज इन्वेस्टर सर्विस ने ना इंडिया की जो जीडीपी है उसे 7.7% से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो अब इन्होंने कर दिया है 7%। In which city will Home Ministry organize the third ministerial conference on counting countering financing of terrorism, no money for terror? तो किस शहर में इसका आयोजन किया जाएगा? तो answer is New Delhi. Who among the following has unveiled a 108 feet tall bronze statue of Sri Nadaprabhu Kempegowda in Bengaluru? तो इनकी 108 फीट ऊंची कांस्य प्रतिमा का अनावरण किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। The United States Department of Treasury has removed India from its currency monitoring list. India के अलावा और किन कंट्रीज़ को इससे हटाया गया है? तो आंसर हो जाएगा Italy, Mexico, Thailand and Vietnam. In countries को भी करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से रिमूव किया गया है। Which country has signed 4 MOUs with India in area of culture, wildlife and health recently? Right answer is Cambodia के साथ जो है अभी इंडिया ने 4 समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे क्वेश्चंस आज के। तो फ्रेंड्स, अ, कल मैंने आप लोगों से जो क्वेश्चन पूछा था कि ई लर्निंग स्कीम किसने शुरू करी, हरियाणा गवर्नमेंट ने। सेकंड क्वेश्चन था 59 general assembly of all India Ayurveda Mahasammelan का इनॉग्रेशन किया हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने। तो आप सभी ने बिल्कुल सही आंसर करे हैं। आज के कमेंट है Pallavi Kumari and Gurpreet Singh. Thank you so much guys. तो चलिए अब आपकी बारी आ गई है क्वेश्चन सॉल्व करने की। पहला क्वेश्चन है बुक एंड ऑथर से क्वेश्चन है। बुक का नाम है Raj Kapoor the master at work. ये बुक किसने लिखी है? ऑप्शंस आपके सामने ज़रूर हैं। सेकंड बुक है देखिए the Modi gambit decoding Modi 2.0। इस बुक के ऑथर कौन हैं? तो फ्रेंड्स इनके क्वेश्चंस के आंसर आप लोग मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में। इसी के साथ हमारी video कंप्लीट होती है। मैं आशा करती हूँ कि फ्रेंड्स इस video से आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली होगी और अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स अपने ग्रुप में और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगले video में मिलेंगे। Thank you so much for watching this video.